नमस्कार, मैं हूं आपके साथ अंजना और आप देख रहे हैं द khabardar news. तो चलिए बढ़ते हैं आज की बड़ी खबर की ओर।
बोले, Ram Lala का आमंत्रण ठुकराने वाले दोबारा विचार करें। Ujjain में कहा, नहीं तो आंधी उठेगी, इसमें आता पता नहीं चलेगा, ये मेरी गारंटी। मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव ने Ram Lala के प्राण प्रतिष्ठा समारोह का आमंत्रण ठुकराने वालों को नसीहत दी है। Ujjain में उन्होंने कहा, मुझे उम्मीद है कि जिन लोगों ने आमंत्रण को ठुकराया वे दोबारा विचार करेंगे, हमारी बहुसंख्यक भावनाओं का सम्मान करेंगे, नहीं तो जो आंधी उठेगी उसमें ऐसे निर्णय लेने वालों के अते पते नहीं लगेंगे। यह मैं गारंटी के साथ कह सकता हूँ। भगवान राम के प्रति अगर इस प्रकार का भाव लाते हैं तो बहुत दुर्भाग्य की बात है। इसमें सबसे पहले मुख्यमंत्री ने रविवार को Ujjain में railway के multi disciplinary zonal training institute of भूमि पूजन किया। मुख्यमंत्री ने कहा, रेल मंत्री ने भरोसा दिलाया है कि railway के मामले में भी मध्य प्रदेश पीछे नहीं रहेगा। साल 2023-2024 में केंद्र सरकार ने मध्य प्रदेश में railway Infrastructure Modernization और Development के लिए 13,672 करोड़ की राशि स्वीकृति की है। प्रधानमंत्री मोदी के नेतृत्व में रेल नेटवर्क को आधुनिक बनाने और उसके विस्तार के लिए सतत प्रयास किए जा रहे हैं। कुछ लोग अपमानजनक स्थिति बना रहे हैं। सीएम ने कहा, 500 साल पहले का कलंकित इतिहास बदलने जा रहा है। भव्य मंदिर के गर्भगृह में Ram Lala विराजमान होंगे। इस दृश्य को निहारने के लिए मॉरिशस जैसे देश छुट्टी दे रहे हैं। दुश्मन देश भी हमारी तरफ सम्मान से देख रहे हैं, लेकिन हमारे देश के तथाकथित कुछ लोग भगवान राम के मामले में फिर अपमानजनक स्थिति निर्मित कर रहे हैं। उन्होंने कहा, विपक्ष से कहना चाहूँगा कि जब चुनाव आए तब जो चाहे वो कर लेना, आज तो ये भाव मत लाओ कि भगवान राम के इस ऐतिहासिक क्षण को निहारने से आप वंचित हो जाओ। आप समाज को लज्जित करने के भाव ला रहे हो, यह बहुत दुर्भाग्य की बात होगी। Ujjain में लगाए युवा वैज्ञानिक मेला। मुख्यमंत्री Ujjain में कालिदास अकादमी के छात्र वैज्ञानिक संवाद कार्यक्रम में भी शामिल हुए। यहाँ उन्होंने कहा, इसरो के सेंटर से मध्य प्रदेश का भी कोई संबंध बने, यह भी कोई सेंटर हो, इस दिशा में भी आप काम कर सकते हैं। मैं आपको ऑफर देता हूं, इस तरह की कोई इकाई बनेगी तो प्रदेश को आगे बढ़ाने में हम सार्थक भूमिका निभाएंगे। उन्होंने कहा, उनतालीसवां युवा वैज्ञानिक सम्मेलन 21 से 23 फरवरी तक ग्वालियर में चल रहा है। हम कोशिश कर रहे हैं कि महाशिवरात्रि से लेकर गुड़ी पड़वा तक Ujjain में भी एक मेला लगे। बता दें, साइंस एंड टेक्नोलॉजी मंत्रालय भी CM Dr. Mohan Yadav के पास है।
अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।